तो दोस्तों आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं 2022 में आई मूवी Looop lapeta को। इसकी रेटिंग्स की बात नहीं करेंगे क्योंकि ये अभी जल्द ही रिलीज हुई है, तो रेटिंग्स ऊपर नीचे हो रही हैं। मैंने जल्द ही एक पोस्ट डाला था जिसमें कि मैंने कहा था कि मैं अब फेस रिवील करने वाला हूं, यानी कि आप सभी लोगों के सामने आना चाहता हूं। तो अगर आपके मन में मुझे लेकर कोई सवाल हो या कुछ भी जानना चाहते हो तो आप कमेंट में अपने सवाल लिख दीजिए, मैं फेस रिवील वीडियो में आपके सवालों का जवाब जरूर दूंगा। मैं मूवी को एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे लाल कलर से लिखे सब्सक्राइब को दबाकर ग्रे कर दें। इससे आप हमारे चैनल से जुड़ जाएंगे और आने वाली वीडियोस को देख पाएंगे। और जिन्होंने सब्सक्राइब करा हुआ है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग ऐसे ही चैनल से जुड़े रहिए, मैं आपके लिए वीडियोस लाता रहूंगा। और अगर आप मेरे थोड़ा और करीब आना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मूवी की शुरुआत में हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम सवी होता है, जो कि बाथरूम में बैठे नशे कर रही होती है और काफी परेशान सी लग रही होती है। उसकी परेशानी का कारण ये था कि वो प्रेग्नेंट थी, लेकिन उसे ये समझ नहीं आ रहा था कि वो इस बात की खुशी मनाए या चिंता जताए। अब यहाँ से कहानी थोड़ा फ्लैशबैक में जाती है, जहाँ हमें बताया जाता है कि सवी एक एथलीट थी और वो बाधा दौड़ में रेस लगाकर रेस को जीतने वाली थी, लेकिन जूते का फीता खुलने की वजह से वो दौड़ते दौड़ते गिर जाती है और उसके घुटने की हड्डी टूट जाती है। हड्डी टूटने की वजह से अब वो कभी भी रेस में हिस्सा नहीं ले सकती थी, इसीलिए उसने अब हॉस्पिटल के छत से कूदकर अपनी जान देने का फैसला कर लिया होता है। वो जान देने ही जा रही होती है कि तभी वहां पर सत्या नाम का लड़का आ जाता है और उसे कूदने से बचा लेता है। सभी उस पर गुस्सा करने लग जाती है क्योंकि जो वो करने के लिए आई थी वो करने नहीं मिल पाया था। सत्या उससे कहता है कि मुझे लगता है कि तुम सच में मरना नहीं चाहती, तुम जो लाइफ जी रही थी बस उसका दी एंड करना चाहती हो। अब यहाँ पर हमें सत्या के बारे में बताया जाता है कि वो एक जुआरी यानी कि गैम्बलर है और वो जुआ खेलकर ही अपनी जिंदगी गुजारता है और यही करके बर्बाद भी कर रहा है। सत्या ने सभी की जान बचा ली थी और अब उस दिन के बाद से वो दोनों ही एक दूसरे की जान बन गए थे। सभी ने जो जीने की उम्मीद खो दी थी अब उसने सत्या को ही जीने का सहारा बना लिया था। वो दोनों अब काफी खुशी से एक दूसरे के साथ रहने लगे थे और जो भी एक कपल के बीच में होता है वो सारे कार्यक्रम उनके बीच होने लगे थे। उन दोनों के बीच प्यार तो बेपनाह था, लेकिन सिर्फ प्यार से घर का राशन तो नहीं आता, इसीलिए पैसे कमाने के लिए सभी केयर टेकर का काम करने लग जाती है। सत्या और सभी में इतना ज्यादा गहरा प्यार था कि सत्या सभी की गहराइयों में जाने से पहले सावधानी बरतना ही भूल जाता है, जिसकी वजह से अब सभी प्रेग्नेंट हो गई थी, जो कि वो चाहती नहीं थी क्योंकि उनके पास उतनी कमाई नहीं थी कि वो एक बच्चे को संभाल सकें। और सभी को ये भी नहीं पता था कि ये खबर जानने के बाद सत्या क्या रिएक्ट करेगा। और अब कहानी प्रेजेंट में आ जाती है।
सभी ये सारी चीजें सोची रही होती है कि तभी उसके पास सत्या का कॉल आ जाता है। जब वो कॉल उठाती है तो सत्या घबराते और चिल्लाते हुए कहता है कि हमारी अब लग चुकी है। कहानी अब आधे घंटे पीछे जाती है, जहां हम देखते हैं कि सत्या एक होटल में वेटर का काम करता था। तो वो अपने बॉस विक्टर से थोड़ा एडवांस मांगने के लिए जाता है क्योंकि आज सभी का बर्थडे था। विक्टर उसे एडवांस तो नहीं देता, लेकिन उसे एक काम पकड़ा देता है। विक्टर उसे एक पैकेट देता है और कहता है कि इसे तुम्हें एक आदमी के पास पहुंचाना है और वो तुम्हें इसके बदले पचास लाख रुपए देगा जो कि मुझे लाकर देना है। विक्टर उसे सेफ्टी के लिए एक गन भी देता है और कहता है कि ये काम तुम्हें अस्सी मिनट के अंदर करना है और अगर कोई भी गड़बड़ हुई तो अंजाम बहुत बुरा होगा। अब हम देखते हैं कि सत्या पैकेट की डिलीवरी करके 50 लाख रुपए लेकर खुशी खुशी बस में बैठकर विक्टर के पास जा रहा होता है। तभी उसे एक आदमी दिखता है जो कि गैर कानूनी पत्तियों के नशे कर रहा होता है। उस नशे की महक सत्या के नाक में जाती है और उसका ध्यान उसकी ओर ही चला जाता है। वो एक नंबर का नशेड़ी तो था ही, तो वो नशा करने के लिए नशा करने वाले आदमी से नशा करने वाला पदार्थ मांगता है और नशा करने में एकदम धुत हो जाता है। तभी उसी वक्त बस में पुलिस आ जाती है और उसे गैर कानूनी पत्तियों का नशा करते देख लेती है। तो सत्या डर के मारे बैग छोड़कर भाग खड़ा होता है। तभी हम देखते हैं कि जो आदमी नशा कर रहा था वो उस बैग को खोलकर देखता है और इतने सारे पैसे देखकर उसकी नीयत डोल जाती है, तो वो बैग लेकर निकल जाता है। काफी भागा दौड़ी के बाद उसे बैग के बारे में याद आता है, लेकिन बैग तो अब जा चुका था। यहाँ से कहानी फिर वर्तमान में आ जाती है, जहाँ सत्या ये सारी कहानी सभी को सुना रहा था और उसकी पूरी तरह से हालत खराब हो रखी थी क्योंकि उसने विक्टर के पचास लाख रुपए खो दिए थे और उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो अब क्या करे। सभी सत्या की फटी हालत देखकर कहती है कि बस जहाँ पर गई है वहाँ पर बैग ढूंढो, तब तक मैं पैसे का इंतजाम करती हूँ। सभी के ज्यादा यार दोस्त या रिश्तेदार नहीं थे, तो उस टाइम पर उसे अपने पिताजी ही याद आते हैं, तो वो उनके पास जाकर मदद लेने का सोचती है। सभी बाहर निकलते ही एक टैक्सी वाले के पास जाकर उसे चलने को कहती है। टैक्सी वाला कहीं भी जाने से मना कर देता है क्योंकि जिससे वो प्यार करता था उसकी किसी और से शादी हो रही थी, तो वो उसी गम में डूबा हुआ था। सभी को उसके दुख से कोई मतलब नहीं था क्योंकि वो पहले से अपने दुख में दुखी थी, तो वो गुस्से में आकर टैक्सी का शीशा तोड़कर भाग जाती है। सभी एक टाइम पे बहुत ही बढ़िया धावक थी, तो वो अपने पिता तक पहुंचने के लिए दौड़ना ही शुरू कर देती है। रास्ते में एक पुलिस वाला उसके पीछे पड़ जाता है क्योंकि उसने सभी को टैक्सी का शीशा तोड़ते हुए देख लिया था, तो वो उसे पकड़ना चाहता था। सभी पुलिस वाले को चकमा देते हुए अपने पिताजी के पास पहुंच जाती है और सीधा पचास लाख रुपए देने के लिए कहती है। पिताजी पचास लाख सुनकर ही हैरान हो जाते हैं और कहते हैं कि उनके पास इतने पैसे नहीं हैं, और जब उन्हें पता चलता है कि पैसे सत्या को चाहिए तो वो देने के लिए बिल्कुल मना कर देते हैं क्योंकि पिताजी सत्या को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे।
सभी की माँ नहीं थी और सभी की अपने पिताजी से बिल्कुल भी नहीं बनती थी, क्योंकि उसके पिताजी का इंटरेस्ट मादा में नहीं बल्कि नर में था, तो इसी बात से सभी उनको पसंद नहीं करती थी। हम देखते हैं कि सत्या एक जगह पर एकदम परेशान सा बैठा होता है, क्योंकि काफी ढूंढने के बाद भी उसे कहीं पर भी बैग नहीं मिला था। तभी उसे एक ज्वेलरी शॉप दिखती है तो उसका दिमाग टनकता है और वो उस दुकान को लूटने का सोचने लग जाता है। तभी हमें दो लड़कों को दिखाया जाता है जिनका नाम अप्पू और गप्पू होता है, जो कि वो भी उसी दुकान में डाका डालने का सोच रहे होते हैं। वो दोनों दुकान के मालिक ममलेश के ही बेटे थे, लेकिन उनके पिताजी ने उन दोनों को एकदम नौकर ही बनाकर रखा था और पैसों के नाम पर बस पचास रुपए ही पकड़ा दिया करते थे, जिसके चलते अब उन दोनों ने अपने पिताजी की ही दुकान को लूटने का सोच लिया था। उधर सत्या सभी को फोन करके बता देता है कि वो ज्वेलरी शॉप लूटने के लिए जा रहा है, क्योंकि वहीं पर उतने पैसे मिलने की उम्मीद है। सत्या पहले भी उस दुकान में जा चुका था, क्योंकि सत्या ने सभी को प्रपोज करने के लिए रिंग वहीं से ली थी। सभी उसे ऐसा करने के लिए मना कर रही होती है, लेकिन सत्या उसकी एक भी नहीं सुनता और चोरी करने का पूरा मन बना लेता है। सभी सत्या के पास पहुंचने के लिए फिर से दौड़ने लग जाती है, लेकिन तभी उसके पीछे वही पुलिस वाला पड़ जाता है, तो वो एक शादी में घुस जाती है। जो टैक्सी वाला आदमी अपनी प्रेमिका की शादी के बारे में जानकर रो रहा था, उसी प्रेमिका की शादी में सभी घुस गई थी ताकि वो पुलिस वाले से बच सके, और फिर थोड़ा इंतजार करने के बाद वो वहां से निकल जाती है। अब हम देखते हैं कि सत्या अपना मुंह छुपाकर दुकान में घुस जाता है और बंदूक की दम पर ममलेश को पचास लाख रुपए देने को कहता है। ठीक उसी समय अप्पू गप्पू भी चोर बनकर दुकान में घुस जाते हैं और तब यहाँ पर सभी लोग एक दूसरे के ऊपर गन तानने लग जाते हैं। उसी वक्त वहाँ पर सभी आ जाती है और दुकान में पत्थर मारकर सबका ध्यान भटकाते हुए सत्या को बचा ले जाती है। सत्या दुकान से पैसे चुराने में कामयाब हो गया था और अब वो विक्टर के पैसे वापस दे सकता था, लेकिन तभी वहाँ अप्पू गप्पू आ जाते हैं और अपनी नकली बंदूक से डराकर पैसे मांगने लग जाते हैं। सत्या पैसे देने के लिए मना कर रहा होता है क्योंकि पैसे ही उसकी जान बचा सकते थे, लेकिन तभी ममलेश पीछे से सत्या के ऊपर गोली चला देता है और तब पैसों के चक्कर में ही सत्या की जान चली जाती है। सत्या को ऐसे मरते देख सभी के पैरों तले जमीन खिसक जाती है और उसे यकीन ही नहीं हो रहा होता कि ये सब उसके सामने हो रहा है। उसके मन में वो सारी बातें और सारे पल आने लग जाते हैं जो भी उसने सत्या के साथ बिताए थे। अब इसके बाद कुछ ऐसा होता है जिसके बारे में सभी ने कभी सोचा ही नहीं था और अब यहाँ से कहानी पूरी तरह से बदल जाती है। सभी देखती है कि वो सेम उसी तरह बाथरूम में मौजूद होती है जिस तरह से सत्या का कॉल आने के पहले थी। ऐसा लग रहा था जैसे कि टाइम फिर से रिवाइंड हो गया हो या फिर सभी को एक और चांस मिला हो उस टाइम को दोबारा से जीने का। तभी फोन की घंटी बजती है और सेम वैसे ही सत्या का कॉल आ रहा होता है। सभी को समझ ही नहीं आ रहा होता कि वो वहां पर फिर से कैसे आ गई और अभी तो उसने सत्या को मरते हुए देखा था तो उसका कॉल कैसे आ सकता है। सभी को समझ आता है कि शायद उसने जो गलतियां करी हैं उसे सुधारने का एक और मौका मिला है और वो शायद सत्या को मरने से बचा सकती है। सभी को सब पता था कि आगे क्या होने वाला है तो वो सत्या को बैग ढूंढने के लिए मना करती है और एक ही जगह पर रुकने को कहती है।
सभी फिर से अपने पिताजी के पास जाने के लिए बाहर निकलती है, लेकिन वो कार से टकरा जाती है। ये घटना देखकर सेम फिर से वही पुलिस वाला सभी को पकड़ने के लिए उसके पीछे दौड़ पड़ता है। सभी उसी टैक्सी वाले के पास पहुंच जाती है, लेकिन तभी वहां पुलिस वाला भी आ जाता है और सभी को पकड़ लेता है और टैक्सी वाले को पुलिस स्टेशन चलने को कहता है। टैक्सी वाला लड़का जिसका नाम जेकब होता है, वो सेम उसी तरह अपनी गर्लफ्रेंड की शादी के बारे में जानकर दुखी था, तो वो जाने के लिए मना कर रहा होता है। पुलिस वाला गुस्से में आकर अपनी बंदूक जेकब के ऊपर तान देता है और चलने के लिए कहता है। जेकब अपने दुख से पहले ही बहुत परेशान था, तो वो काफी उल्टी सीधी तरीके से गाड़ी चला रहा होता है और कुछ दूर जाते ही गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है। उस एक्सीडेंट में तीनों ही घायल हो जाते हैं, लेकिन सभी हिम्मत दिखाते हुए पुलिस वाले की गन लेकर वहां से भाग जाती है। सभी फिर से अपने पिताजी के पास पहुंच जाती है, लेकिन इस बार वो सीधा उन पर बंदूक ही तान देती है और पैसे देने के लिए कहती है। सभी जब लॉकर देखती है तो उसे पता चलता है कि उसके पिताजी के पास पैसे हैं ही नहीं। सभी को तो बिल्कुल भी पैसे नहीं मिले थे, लेकिन सत्या को शांत रखने के लिए वो कह देती है कि उसे पैसे मिल गए हैं, तो वो लेकर आ रही है। सभी फिर से सत्या के पास जाने के लिए दौड़ लगाती है, लेकिन तभी दोबारा से पुलिस वाला उसके पीछे पड़ जाता है, तो सभी फिर से वैसे ही उस लड़की की शादी में घुस जाती है। इस बार वो जेकब की प्रेमिका जूलिया के कमरे में ही घुस जाती है। जूलिया पहले से ही बहुत परेशान थी कि वो आखिर करे तो करे क्या, क्योंकि एक तरफ जेकब था जो कि उससे प्यार करता था, लेकिन कमाई के मामले में सिर्फ वो टैक्सी ही चलाता था, और दूसरी तरफ रॉबर्ट था जिससे उसकी शादी हो रही थी, जो कि काफी पैसे वाला था, तो उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो किसके पास जाए। सभी अपने हालातों को देखते हुए कह देती है कि तुम्हें रॉबर्ट को चुनना चाहिए, क्योंकि अगर तुम जेकब के पीछे भागोगी तो जिंदगी भर बस भागती ही रहोगी। और इतना कहने के बाद वो वहां से निकल जाती है। हम देखते हैं कि सत्या उसी ज्वेलरी शॉप के आसपास घूम रहा होता है कि तभी वो देखता है कि दो लड़के उसी ज्वेलरी शॉप को लूटने का प्लान बना रहे हैं, जो कि अप्पू गप्पू होते हैं। सत्या उनके प्लान को खराब करने के लिए पुलिस को फोन लगा देता है और सब कुछ बता देता है। अप्पू गप्पू चोरी करने के लिए दुकान में घुस जाते हैं, लेकिन उनके पिताजी उनकी आवाज से तुरंत ही पहचान जाते हैं कि वो दोनों उनके ही बेटे हैं। उधर सभी सत्या के पास पहुंच जाती है और बता देती है कि उसने झूठ बोला था कि उसे पैसे मिल गए हैं। सभी कहती है कि हम अमलेश की ज्वेलरी शॉप लूटने वाले हैं। सत्या उसे बताता है कि मैंने तो पुलिस को बता दिया है कि दुकान में चोरी होने वाली है, तो हम लोग अब चोरी नहीं कर सकते। सभी कहती है कि वो दोनों दुकान में चोरी करने गए हैं, तो हम दोनों उन दोनों को ही लूट लेंगे। अब हम देखते हैं कि अप्पू गप्पू अपने पापा को ही रस्सी से बांध देते हैं और सारा पैसा लेकर फरार हो जाते हैं। दोनों लोग जैसे ही बाहर आते हैं तो सत्या और सभी उन पर हमला कर देते हैं और सारे पैसे लेकर भाग जाते हैं। वो दोनों फिर से उसी जगह पर आ जाते हैं जहां पर पिछली बार सत्या मरा था।
तभी वहां पर हम देखते हैं कि जेकब वहां बैठे जूलिया के जाने का दुख मना रहा होता है। जेकब सभी को देखता है और उसे देखते ही उसके ऊपर गन तान देता है, क्योंकि सभी ने ही जूलिया को कहा था रॉबर्ट को चूज करने के लिए, तो जेकब यही समझ रहा था कि सभी ने ही जूलिया को भड़काया है। सभी कहती है कि मुझे तुम मार भी दोगे तो तुम्हें जूलिया वापस नहीं मिलेगी। जेकब कहता है कि तुम्हें मारना ही कौन चाहता है, और इतना कहने के बाद वो सत्या के ऊपर गोली चला देता है, क्योंकि सभी की वजह से उसका प्यार छिन गया था, तो वो सत्या को मारकर सभी का प्यार छीन लेता है। सभी को जो दोबारा से चांस मिला था उसमें भी सत्या की मौत हो जाती है और अब फिर से सभी को उसके साथ बिताए सारे पल याद आने लग जाते हैं। अब यहाँ से फिर से सभी अपने आप को उसी बाथरूम में पाती है और तब उसे पता चलता है कि उसे फिर से एक और चांस मिल गया है सत्या को बचाने का। एक तरह से ये एक टाइम लूप बन गया था कि जब सत्या मरता था तो सभी फिर से उस टाइम में पहुंच जाती थी जब सत्या का कॉल आने वाला होता था। सिंपल भाषा में समझें तो जब आप किसी ऐप के थ्रू कोई गाना बजाते हैं तो उसमें एक ऑप्शन होता है एक ही गाने को बार बार रिपीट में बजाने का। तो जब गाना खत्म हो जाता है तो दोबारा से वही गाना शुरू से बजने लग जाता है। तो सेम ऐसे ही सभी के साथ भी हो रहा था। उसकी जिंदगी का ये एक समय लूप में फंस गया था और सत्या के मरने पर वो टाइम बार बार रिपीट हो रहा था। एक तरह से समझें तो सभी को ये वरदान मिल गया था कि वो सत्या को मरने से बचा सके। सभी इस बार सोचती है कि वो अब तक जितनी भी गलतियां करती आ रही थी वो गलती नहीं करेगी और इस बार वो सत्या को बचा कर रहेगी। सभी इस बार अपने पापा के पास नहीं जाती बल्कि उन्हें फोन लगाती है और अब तक जितनी भी गलतियां उसने करी थी उन सब के लिए उनसे माफी मांगती है और अपने पिताजी के बॉयफ्रेंड को भी एक्सेप्ट कर लेती है। इसके बाद सभी सीधा जेकब के पास जाती है और उसे जूलिया की शादी में चलने के लिए कहती है, क्योंकि पिछली बार जेकब ने ही सत्या को गोली मारी थी, तो इस बार वो जेकब के साथ अच्छा करके उस गलती को सही करना चाह रही थी। उधर सत्या के दिमाग में सेम वैसे ही ज्वेलरी शॉप से चोरी करने का आइडिया आता है, तो वो सेम वैसे ही मुंह ढक कर दुकान के अंदर जाकर बंदूक के दम पर पैसे देने को कहता है। ममलेश सत्या को पहचान जाता है क्योंकि उसकी यही खासियत थी कि वो एक बार किसी को देख या सुन ले तो वो उसे पहचान ही लेता था। हम देखते हैं कि ममलेश सत्या को आराम से बैठाता है और कहता है कि तुम चाहो तो यहाँ से चोरी कर सकते हो, तुम यहाँ से चोरी करके जाओगे तो मुझे इंश्योरेंस से उतना ही ज्यादा पैसा मिलेगा, तो इसमें मेरा ही फायदा है। उधर हम देखते हैं कि सभी और जेकब जूलिया के पास पहुंच जाते हैं और तब जेकब प्यार भरी लाइन बोलकर जूलिया को खुश कर देता है, जिससे कि जूलिया उसके साथ ही अपनी जिंदगी बिताने का सोच लेती है। सभी को वहीं पर एक बैग दिखता है जिसमें कि शादी में आए रिश्तेदारों के पैसे रखे हुए थे, तो वो उस बैग को चुरा लेती है। सभी जूलिया की जगह ले लेती है और वेडिंग ड्रेस पहन के शादी के फंक्शन में चली जाती है ताकि जूलिया और जेकब वहां से भाग सकें। और उसके बाद सभी भी बैग लेकर वहां से भाग निकलती है। सभी उन पैसों को लेकर कसीनो जाती है क्योंकि इस बार वो अपनी किस्मत आजमाना चाहती थी। वो आठ नंबर पर अपने सारे पैसे लगा देती है और उसकी किस्मत इतनी ज्यादा अच्छी होती है कि वो काफी सारे पैसे जीत जाती है। उधर सत्या और ममलेश में डील हो जाती है तो ममलेश सत्या को पचास लाख रुपए दे देता है और ऐसा माहौल बना देता है कि जैसे चोरी हुई हो।
इस बार अप्पू गप्पू ने चोरी का प्लान नहीं किया था, बल्कि किडनैपिंग का प्लान किया था। अप्पू ममलेश को वीडियो कॉल करता है और कहता है कि मुझे किसी ने किडनैप कर लिया है और खूब सारे पैसे मांग रहा है, इसीलिए आप जल्दी से पैसे लेकर आ जाओ। ममलेश भले ही बेटों को नौकर बनाकर रखता था, लेकिन वो अपने छोटे बेटे अप्पू से बहुत प्यार करता था, तो उसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाता है। ममलेश सत्या के ऊपर गन तान देता है और सारे पैसे देने को कहता है, क्योंकि ममलेश को तो अपने बेटे को बचाना था। इसी बीच गप्पू किडनैपर बनकर अप्पू को ले आता है और तब फिर से वैसा ही सेम सीन बन जाता है। ममलेश को पता चलता है कि उसके बंदूक में तो गोलियां हैं ही नहीं, तो उसका वहीं पर पोपट हो जाता है और तब सत्या सारे पैसे लेकर वहां से फरार हो जाता है। रास्ते में ही सत्या को सवी मिल जाती है और फिर वो दोनों खुशी खुशी वहां से भाग निकलते हैं, क्योंकि अब दोनों के पास ही खूब सारे पैसे थे। इसी खुशी में सवी सत्या को बता देती है कि वो प्रेग्नेंट है। इस बात को सुनकर सत्या काफी खुश होता है और सभी को गले से लगा लेता है। तभी वहां पर रास्ते में ही सत्या को विक्टर मिल जाता है। सत्या विक्टर को उसके पूरे पचास लाख रुपए दे देता है और तब उसकी जान बच जाती है। हम देखते हैं कि सत्या और सभी दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़े घर की ओर जा रहे होते हैं और उनके पास अब भी एक पैसों का बैग बचा हुआ था जो कि सभी ने कसीनो में पैसा जीता था। तभी सत्या की नजर उसी आदमी पर जाती है जिसने बस में उसको नशे करवाए थे और उसी के हाथ में वो पैसों से भरा बैग भी था। सत्या तुरंत उस आदमी के पीछे भागता है और सभी सत्या के पीछे भागती है और ये पैसों के पीछे भागने का लूप जो कि कभी खत्म ही नहीं होता वो फिर से शुरू हो जाता है और फिर मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, आपने जो मूवी में देखा वो वैसे तो रियल लाइफ में होता नहीं है, लेकिन कुछ चीजें हैं जो रियल में होती हैं। जैसे कि आप किसी के साथ बुरा करते हैं तो वही बुरा किसी और रूप में आपके साथ भी हो जाता है, और अगर आप किसी के साथ अच्छा करते हैं तो वो अच्छाई किसी रूप में आपकी जिंदगी में आ ही जाती है। इस मूवी का जो लूप वाला पार्ट है वो शायद कुछ लोगों को समझ नहीं आया होगा, लेकिन मैंने गाने वाले एग्जाम्पल के जरिए आपको समझाने की पूरी कोशिश करी है। बाकी एक और एग्जाम्पल ये भी दे सकता हूँ कि काफी लोगों ने वीडियो गेम्स तो खेले ही होंगे। हमें गेम में तीन लाइफ मिलती हैं और जब हम एक लाइफ में मरते हैं तो गेम फिर से वहीं से शुरू हो जाता है। तो वैसा ही कुछ सभी के साथ भी हो रहा था। सत्या जब भी मरता था तो वो लूप रिपीट हो जाता था और सभी को उसकी जान बचाने का एक और मौका मिल जाता था और तीन चांस मिलने के बाद सभी सत्या को बचाने में कामयाब हो ही जाती है। वैसे मैं आपको बता दूं कि ये मूवी 1998 में आई German movie run Lola run की रीमेक है। जी हाँ, ये कोई नए कॉन्सेप्ट की मूवी नहीं है, बल्कि एक रीमेक है, वो भी उस टाइम की मूवी की जब आप या हम में से काफी लोग पैदा भी नहीं हुए थे। तो यहाँ पर फिल्म की कहानी की तो तारीफ नहीं की जा सकती क्योंकि वो कोई नई कहानी तो नहीं है, पर यहाँ पर मैं फिल्म की सिनेमेटोग्राफी, म्यूजिक, लाइटिंग और कैमरा एंगल्स की तारीफ जरूर करना चाहूंगा क्योंकि वो ओरिजिनल मूवी से काफी अलग था। हालांकि जो ओरिजिनल मूवी है वो आज से 24 साल पहले आई थी, तो ये तो लाजमी है कि आज के टाइम की सिनेमेटोग्राफी और कैमरा एंगल्स अच्छे ही होंगे।
इस मूवी को देखने के बाद मैंने रन लोला रन भी देखी और मुझे ऐसा फील हुआ कि Looop lapeta उससे थोड़ा अच्छी है क्योंकि इसमें बॉलीवुड टच है और फिल्म से थोड़ा कनेक्ट भी हो पाते हैं। हालांकि ओरिजिनल मूवी एक घंटे पंद्रह मिनट की ही है, लेकिन Looop lapeta पूरे दो घंटे ग्यारह मिनट की है। और ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हमें सत्या और सवी की प्रेम कहानी बताई गई है और कहीं कहीं पर सीन को कुछ ज्यादा ही खींचा गया है जो कि जरूरी नहीं था। कुछ चीजें हैं जो इसमें ना भी होती तो काम चल जाता और मेन प्लॉट को सामने लाने में ही काफी टाइम लगा दिया गया है। अब एक्टिंग की बात करें तो Tapsee Pannu की एक्टिंग सही ही देखने को मिलती है। इससे पहले इनकी रश्मि रॉकेट नाम की मूवी आई थी जिसमें कि उन्होंने एथलीट का रोल निभाया था, तो मुझे ऐसा लगा कि जैसे उसी रोल को इस फिल्म में डाल दिया गया है क्योंकि उनका रहन सहन और पहनावा सब सेम ही देखने को मिलता है। वहीं हम बात करें ताहिर राज की तो उन्होंने अपने कैरेक्टर को काफी सही तरीके से निभाया है। ये हमें 2021 में आई 83 मूवी में सुनील गावस्कर के रूप में देखने को मिले थे, तो आप अंदाजा लगा ही सकते हैं कि उन्होंने सत्या का रोल निभाने के लिए मेहनत तो करी है। बाकी जो सह कलाकार हैं उन्होंने भी अपनी एक्टिंग से मूवी को इंटरेस्टिंग बनाए रखने के लिए काफी योगदान दिया है। अगर आप इस मूवी को देखना चाहते हैं तो इसे नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं और ये वन टाइम वॉच मूवी तो है ही। तो ये था एक्सप्लेनेशन Looop lapeta movie का। आपको मूवी और मेरा एक्सप्लेन करना कैसा लगा ये कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही आने वाली वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें, आपके लाइक और कमेंट से मुझे और भी वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय और नमस्ते।